परिचय रेशे यानी पौधों और जन्तूओं दोनों से प्राप्ट किये जा सकते हैं। कुछ परिचित पौधे जैसे कपास, जूट और सन रेशों के प्रमुक स्रोथ हैं। रेशों के कुछ प्रमुक जन्तू स्रोथ हैं भेड, बक्री, उंट, एलपेका और लामा। यदि हम कीटों को जन्तूओं से भिन माने तो रेशम कीट को फाइबर के कीट स्रोथ के रूप में वर्गिक्रित कर सकते हैं। इस पार्ट में हम पशू रेशों के बारे में विस्तार से जानेंगे, खासτοर पर उन के बारे में। इस पार्ट के अंत में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे। उन की विशेश ताइम बताना, भेड की उन का वर्ण करना, उन जन्तुओं के बारे में बताना जिन से उन मिलती है भेड से उन प्राप्त करने की प्रक्रिया का वर्ण करना रेशों से उन बनाने वाले संसाधन को समझाना उन की विशेष्टाएं उन प्रोटीन फाइबर होती है यह एठन दार और लचीली होती है एठन उन को फूला हुआ बनाती है और उश्मा को रोगने में सहायता करती है उन नमी और धोनी को सोकती है क्योंकि यह खोकली होती है साधरन तया उन क्रीम जैसे सफेद रंग की होती है लेकिन यह काला, भूरा या चांदी जैसे रंग में भी हो सकती है उन हाइपो एलर्जिक होती है दूसरे शब्दों में या मनुश्यों में कम एलर्जी उत्पन्न करती है भेड की उन उन का मुख्ष्रोत भेड है उन प्रदान करने वाले जन्तूओं के शरीर पर बालों का मोटा कोट होता है उनके बाल बहुत सी हवा को रूक लेते हैं क्योंकि हवा उश्मा की कुजालक होती है इसी लिए बाल जन्तू को शुष्क और गर्म रखते हैं जो ठंडी और कठिन चलवायों में जीने में सहायता करते हैं भेड की बालों वाली त्वचा में तू प्रकार के रेशे होते हैं कड़े गल्मुच्छे वाले बाल और त्वचा के महीन मुलायम बाल महीन बाल उनी कपड़े बनाने में प्रयोक्त होते हैं और कड़े बालों का प्रयोग गलीचा बनाने में होता है जन्तु जो उन उत्पन्ने करते हैं भेड के अलावा कई अन्य जन्तु भी उन का उत्पाधन करते हैं ये जन्तु हैं याग याग की उन तिबद और लद्दाख में सामाने है अंगोरा बकरी या पहाडी क्षित्रों जैसे जम्मो एवं कश्मीर में पाई जाती हैं इससे प्राप्त उन को अंगोरा उन कहते हैं कश्मीरी बकरी इससे प्राप्त उन बहुत ही मुलाइम होती है और इसका प्रयोग शौल बुन्ने में किया जाता है ये शौलें भारत में पश्मीना शौल के रूप में विख्यात है उंट उंट के शरीर पर पाई जाने वाले फर का उप्योग भी उंट के रूप में होता है लामा और एल पेका डक्षन अमेरीका में पाई जाते हैं और उंट का उत्पादन करते हैं रेशे से उन तक उन की गुणवत्ता अच्छी होने के लिए भेड को अच्छा पोशक आहर खिलाना चाहिए घास चरने के अतरिक्त इन्हें मिश्रित दालें, मकई और जौर खिलाना चाहिए इस तरह से पाली गई भेडों के शरीर पर बाल की मोटी परत विकसित होती है इसे भेड की उन की परत कहते हैं और इससे उन प्राप्त होता है रेशे का उन में संसाधन आईए उस प्रक्रिया का अध्यान करें जिसके द्वारा भेड से उन प्राप्त की जाती है सबसे पहले भेड से उन की परत को उसके शरीर से उतारते हैं इसके लिए एक मशीन का प्रयोग किया जाता है मशीन की सहायता से भेड की उन की परत उतारने की प्रक्रिया को उन की कटाई कहा जाता है उन की कटाई से भेड को पीड़ा नहीं होती क्योंकि भेड की तोचा की उपरी परत मृत होती है साधरनता बालों को गर्मी के मौसम में उतारा जाता है इससे भेड अपनी बालों की स्रक्षात्मक कोट के बिना भी जीवित रह सकती है इसके बाद भेड की बाल के साथ उतारी गई तोचा को जल कुंड में अच्छी तरह से धो लेते हैं यह प्रक्रिया चिकनाई, धूल और गर्द निकालने के लिए की जाती है इस प्रक्रिया को अभी मार्जन कहते हैं धुली हुई बाल वाली तोचा की पर्तों को कारखानों में भीज दिया जाता है जहां उन्हें विभिन बनावट के अनुसार अलग-अलग रखा यवर्गी कृत कर दिया जाता है रेशों को विभिन रंगों में रंगा जाता है क्योंकि भेड की उन वाली परत काली, भूरी और सफेद रंकी होती है रेशों को सीधा करके लच्छों में लपेट लिया जाता है और अंतता उन उप्योग के लिए तैयार है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं उन एक पशू रेशा है इसे भेड, बकरी, उन्ट, एलपेका और लामा से प्राप्ट किया जाता है उन प्रोटीन रेशा है या एठन युक्त और लचीला होता है मशीन की सहायता से भेड के शरीर से त्वचा की परस से उन निकालने को उन की कटाई कहते है चिकनाई, धूल और गर्द निकालने के लिए बाल युक्त त्वचा की धुलाई करने को अभी मार्जन कहते है